Hey guys, welcome to my channel Edu Maths. और मैं आज एक और ट्रिक आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। अभी तक हमने काफ़ी Tricks कर ली हैं, कैसे हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं नंबर को, cube root, square root, cube square किस तरीके से निकाला जा सकता है। अब आज के ट्रिक जो है, ये ट्रिक एक ऐसी ट्रिक है जो आपको लाइफ टाइम काम आएगी। ज़रूरी नहीं है कि आप जब पढ़ रहे हैं या आप अभी स्कूल स्टूडेंट हैं या फिर आप कॉलेज स्टूडेंट हैं तो ही आपको काम आए। ये ट्रिक जो है आपको लाइफ टाइम काम आने वाली है। सी, आप कहीं भी जाते हैं, आप कुछ भी चीज़ परचेज़ करते हैं या कुछ भी चीज़ आप जाके, आप मान लीजिए आप शॉपकीपर हैं तो अगर आपको डिस्काउंट निकालना है, ठीक है, लॉस प्रॉफिट हुआ, ये सब चीज़ अगर आपको देखनी है, percentage, बेसिकली percentage अगर आपको निकालनी है तो आपको उसमें मैथमेटिक्स चाहिए ही चाहिए। नो मैटर कि आप कोई क्लास में पढ़ रहे हैं, नो मैटर कि आप कोई शॉपकीपर हैं, नो मैटर कि आप किसी मॉल के ऑनर हैं, कुछ भी आपकी पोजीशन हो, आपको percentage निकालना तो आना ही चाहिए, ठीक है। What if I am asking you कि sir I want twenty percent discount on it, so आप क्या करेंगे, आप पहले उसको कॉपी में करने बैठेंगे कि अच्छा ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट, तो मैं एक बार पहले चेक करता हूँ कि इसका ट्वेंटी परसेंट क्या होगा, ठीक है। So it feels really weird. So आपको ये ट्रिक जानने के बाद कैलकुलेशंस जो percentage की होती हैं वो आपको बहुत सिंपल हो जाएंगी, ठीक है। सो आज मैं आपको वही ट्रिक बताने वाली हूँ। ट्रिक नहीं, बेसिकली ये ट्रिक कोई ट्रिक नहीं है, ये बेसिक चीज़ है जो आपको आना चाहिए, ठीक है। हम क्या करते हैं, क्वेश्चंस को काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेट कर देते हैं, उनको सॉल्व करने बैठते हैं तो उसमें आप काफ़ी टाइम ले लेते हैं। तो आपको Mind में किस तरीके से करना है इसको, within two, within five seconds, within ten seconds कैसे इसको सॉल्व करना है वो मैं अब आपको बताऊंगी, ठीक है। सो, सबसे पहले हम मतलब जान लेते हैं परसेंट का। सी, परसेंट की स्पेलिंग होती है ये, पर मतलब ऑब्वियसली पर, जैसे कि टू रुपीज़ पर पेंसिल, यानी कि एक पेंसिल। सेंट का मतलब होता है हंड्रेड, ठीक है। तो अब हमें परसेंट का मतलब मालूम पड़ गया, पर सेंट, ठीक है। अब नॉर्मली अगर मैं आपको बोलती हूँ कि आपको percentage निकालना है ट्वेंटी परसेंट ऑफ एट्टी, तो आप क्या करेंगे, ट्वेंटी फिर नीचे हंड्रेड लिखेंगे, फिर मल्टीप्लाई करेंगे, फिर एट्टी लिखेंगे, फिर ये ज़ीरो से ज़ीरो कट करेंगे, मतलब टू एट सिक्सटीन। आपको पूरा सॉल्व करना पड़ेगा। हालांकि ये तो ज़्यादा मुश्किल नहीं था, लेकिन अगर आपके पास कोई कॉम्प्लिकेट आ जाए, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे एट्टी ना हो कि कोई बड़ी टर्म आ जाए, तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसमें मल्टीप्लाई भी डिवाइड भी काफ़ी चीज़ एक्स्ट्रा करनी पड़ेंगी। सो, अब एक चीज़ है, आपको ना सिर्फ समझना है कि कैसे निकाला जाता है। सपोज ट्वेंटी परसेंट रहने दो, अभी आप एक काम करो, फिफ्टी परसेंट देखो, ये चीज़ें देख लो आप, 25%, 100%, 50%, 25%, 10% एंड 5%। ये जब चीज़ें आपको फटाफट से आप निकाल पाएंगे ना तो आपके लिए कोई भी मुश्किल नहीं होगी। सी, जैसे कि मैं आपको एक क्वेश्चन देके बताती हूँ। मान लीजिए आपको मैंने क्वेश्चन दिया 25% ऑफ रुपीज़ 80, 80 रुपीज़ का 25% निकालना है। अब आप एक काम करो, इसको अभी के लिए भूल जाओ। 100% ऑफ 80 इज 80, 100% ऑफ 80 इज 80। अगर मैं बोलती हूँ 50% ऑफ 80, तो आप क्या करोगे, इसका आधा कर दो, 80 का आधा कर दो अपने Mind में, 40। अगर मैं बोलती हूँ 25%, तो आप देखो 100% ऑफ 80 इज 80, 50% ऑफ 80 इज 40, 25% ऑफ 80 निकालने के लिए आप क्या करो, 50 का भी आधा कर दो, क्योंकि 50 का आधा 25 है तो 40 का आधा होगा 20। और अगर मैं 10% ऑफ 80 बोलती हूँ तो आपको क्या करना है, 10% जब भी निकालना होता है, मान लीजिए 80 का 10% निकालना है तो आप उसको 10 से डिवाइड कर दो, 10 से डिवाइड करके जो आंसर आएगा ना वो उसका 10% होगा, ठीक है। और अगर मैं बोलती हूँ 5% निकालना है तो 5% किसका आधा है, 10 का आधा है, तो 8 का आधा 4, ठीक है। तो ये जो चीज़ें हैं ना, ये जो आपकी एक कहते हैं कि, अ, ओवरऑल एक हमारा ज़ीरो के टर्म में आ जाए, यानी कि एक हमने राउंड ऑफ ले लिया नियर टू 100, 100% ऑफ 80 is 80, 50% of 80 is half of 80 which is 40, 25% of 80 is half of 40 which is 20, 10% of 80 is हमेशा डिवाइड करना है which is 8, एंड 5% ऑफ 80 इज 4, ठीक है। कैसे किया हमने, 10% का आधा कर दिया। अब अगर मैं आपसे पूछती हूँ 25% ऑफ 80, तो आपको क्या करना है, देखो 25% ऑफ 80 के लिए आप क्या करोगे, 80 का पहले 100% 80 हो गया, 50% आपको पता है कि 80 का आधा 40 होता है, तो 50% हो गया 40। अब आपको निकालना है 25%, तो 50% अगर 40 है तो 25% कितना होगा, 40 का भी आधा विच इज 20, तो आप डायरेक्ट आंसर पे पहुंच सकते हैं 20, ठीक है। मतलब अभी आप ना, मैं इसके दो चार क्वेश्चन आपको बताऊंगी, आपको बहुत सिंपल लगेगा कि किस तरीके से करना है इस क्वेश्चन को, ठीक है। सो, अगर आपके पास क्वेश्चन है, आपको 15% ऑफ 90 निकालना है, तो आप देखो मैं किस तरीके से निकालूंगी, ठीक है। देखना कि मैं कितना टाइम ले रही हूँ इसको करने में।
The answer is 13.5। कितना सिंपल हो गया ये। अब देखो मैंने किया क्या है, बहुत सिंपल चीज है। 90 का 15% निकालना है, 15% को स्प्लिट कर लो 10% और 5% में, ठीक है। 90 का 10% क्या होगा, 90 का 10% मैंने आपको बताया 10% निकालना है तो आपको उस टर्म को 10 से डिवाइड करना है, दैट्स इट। तो 90 का 10% क्या करना है, पीछे से एक डिजिट को ना पॉइंट लगा दो। जैसे कि हम ऑब्वियसली इसको 10 से डिवाइड करेंगे तो 0 से 0 कट हो जाएगा और आपके पास ये बचेगा। और अगर कुछ ऐसी टर्म है 726 है तो पीछे से एक डिजिट के बाद पॉइंट लगा दो, वो उसका 10% हो जाएगा। अब मैंने 90 लिया था तो 90 का 10% हो गया 9, ठीक है, रुपीज़ लिख देती हूँ यहाँ पे, तो रुपीज़ 9, 90 रुपीज़ का 10% हो गया 9 रुपीज़। अब 9 का आधा, क्योंकि 10 का आधा है 5, तो 10% का आधा कर दो, 9 का आधा कर दो विच इज 4.5, यानी कि 9 रुपये और 4.5 रुपये। अब क्या है, 15% इन दोनों को प्लस करके आया तो इन दोनों को प्लस कर दो, 9 10 11 12 13, तो ये हो गया 13.5, साढ़े तेरह रुपये। 90% का 90 रुपीज़ का 15% होगा 13.5। तो यही चीज़ आपको Mind में बहुत स्पीडली करनी है। अभी तो आपको लगेगा कि इसमें टाइम लग रहा है, लेकिन आप ना इसके 5 क्वेश्चन करके देखो, सिक्स्थ क्वेश्चन पे आप खुद कहेंगे कि ये तो बहुत जल्दी हो रहा है, क्योंकि किसी भी चीज़ का आधा करना is not a big deal. बहुत सिंपल है, किसी भी चीज़ को आधा करना है उसको 2 से डिवाइड करना। अब मैं एक बड़ी टर्म के साथ आपको क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाती हूँ। अब क्वेश्चन है 60% ऑफ 720, ठीक है। अब देखो इसको कैसे सॉल्व करना है। 60% है, फर्स्ट ऑफ ऑल आप स्पीडली ये लगा लो, fifty, fifty plus ten percent obviously sixty percent होगा। 720 का 50% क्या होगा, यानी कि इसका आधा कितना होगा, आप इसको 2 से डिवाइड करो तो आपका आंसर आएगा 360। बहुत जल्दी कर लेंगे आप इसका आधा, कोई मुश्किल नहीं है। अब उसके बाद 10% निकालना है तो 10% क्या होगा, पीछे से एक डिजिट के बाद पॉइंट लगा दो तो ऑब्वियसली 720 का 10% होगा 72। Now you just add this, तो योर आंसर इज 432। अगर आपसे पूछा जाता है 720 का 60% निकालना है तो आपका आंसर आएगा 432। तो ये चीज़ ना बहुत सिंपल है और आपको आगे तक काम आएगी। तो इस क्वेश्चन में आई थिंक आपको मजा आ रहा होगा कि आपको ये जो Tricks होती है ना, ये आपको क्या है, बेसिकली बहुत से लोग ऐसे हैं कि Maths जिनको बोरिंग लगता है। सो बेसिकली Maths ना एक ऐसी चीज़ है जिसमें आपने एक बार उसके ट्रिक समझ ली ना तो आपको मज़ा आएगा उसको करने में। और हमेशा आप कभी भी नोटिस कर लेना, आपको कुछ चैप्टर जो है ना सिंपल लगते हैं। आप जैसे कि most of the time coordinate geometry, graph वाले चैप्टर इजी लगते हैं, तो वो इजी क्यों लगते हैं, उनको करने में आपको मज़ा क्यों आता है, क्योंकि आपको एक क्वेश्चन समझ आ गया और वो सारे क्वेश्चन उसी तरीके से हैं, तो आपको क्या लगता है कि ये आपको ना एक्साइटमेंट होती है कि इसका आंसर आ गया, चलो let's move to the next question. तो वो एक्साइटमेंट क्यों आते हैं, क्योंकि आपको उसका, उसका सोल्यूशन मालूम होता है कि इस तरीके से होगा। तो most of the time Maths में यही होता है, आप एक पैटर्न सीख लेंगे ना, उसके बाद आपको इस तरीके के कोई भी क्वेश्चन आ जाए आपको कुछ उसको करने में मज़ा आएगा, ठीक है। अब जैसे कि अगर मैं एक बड़ी टर्म ले लेती हूँ, सपोज मैंने ले लिया 65%, ऑफ रुपीज 800, ठीक है, ये मैं रैंडम ले रही हूँ, तो 65% क्या होगा, 50 प्लस 15%, 50% प्लस 15%। अब 15 को भी और इसको तोड़ लो तो हो गया 50% प्लस 10% प्लस 5 इज इक्वल टू 65। अब 800 का 50% होगा 400, क्लियर है ये तो। 800 का 10% होगा 80, 80 क्यों, 10 से डिवाइड करना है। 800 का 5% क्या होगा, 10 का आधा कर दो, 10 है 80 तो 5 होगा 40। अब 400 प्लस 80 प्लस 40, 8 9 10 11 12 आ गया आपका 520 answer. See how simple is this. वरना आप क्या करते हैं, 65% को देखो 65, ये जो आप अभी तक करते आ रहे हैं इसको 100 से डिवाइड करोगे, फिर 800 से मल्टीप्लाई करोगे, जीरो कट करोगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे, कितना टाइम लग जाएगा। ये तो अभी मैं करके दिखा रही हूँ, आप Mind में भी कर सकते हो। देखो अगर मैंने आपसे पूछा 75% ऑफ 800, तो आप क्या करेंगे, 75 आपको पता है कि या तो आप एक काम कर लो, 75% तो और ईजी है, 100% में से 25% माइनस कर दो। फॉर एन एग्जाम्पल अगर मैं बात करती हूँ 800 की, तो 800 का 25 कितना होगा, पहले 800 का आधा करो 400, 50% हो गया, उसका आधा करो 400 का आधा करो 200, ये हो गया 25%। 200 क्या हो गया 25%। 25% आपने माइनस करना है 800 में से, ठीक है, यानी कि 800 में से 200 माइनस कर दो तो 600 आ गया। आप इसको Mind में कर सकते हो, 600 जो है वो उसका 75% है। अब मैं आपको करके दिखाती हूँ जो मैंने अभी बोला है। सी मैंने बोला आपको 75% ऑफ 800, तो आप क्या करो, 75 को आप 50 प्लस 25 करोगे। सबसे बेस्ट ये है कि 100 में से 75 माइनस कर दो, बेस्ट है ये तो, इसमें तो बिल्कुल ही टाइम नहीं लगेगा। 100% है ही, 100% है ही, 25 आपको निकालना है। 25 कैसे निकालोगे, पहले 800 का आधा करो 400, 400 का भी आधा करो 200, तो 200 आ गया। 800 में से 200 माइनस करो आ गया 600। बहुत सिंपल है, आप इसके क्वेश्चंस करके देखो, आपको बहुत मजा आएगा। तो ये आई होप आपको समझ आ गया होगा percentage का। आई नो थोड़ा ज़्यादा लेक्चर हो गया, तो ये आपको percentage समझ आ गया होगा। अब आप कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी या नहीं, percentage समझ आया या नहीं, और इससे पहले की वीडियोस आपने नहीं देखी तो जाके देखिए। और do like, subscribe and share my channel. Like कर दो इस वीडियो को, लाइक बहुत कम आते हैं, सब्सक्राइब कर दो चैनल को और वीडियो को शेयर कर दो। Thank you.